दोस्तों, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चरलिज्म से रिलेटेड एक फिनोमेना है, एक टर्मिनोलॉजी है laryngeal theory, जो फर्डिनेंड डी सॉसर ने स्ट्रक्चरलिज्म का जो थ्योरी दी थी उसमें एक थ्योरी आ जाती है laryngeal theory. उसके बारे में स्टडी करेंगे कि वो क्या होती है। Laryngeal theory जो है वो उसका मतलब होता है to predict the words, words की प्रेडिक्शन करना, साउंड्स की प्रेडिक्शन करना या लैंग्वेज की, इवन लैंग्वेज की प्रेडिक्शन करना हमारे पास laryngeal theory में आ जाता है। सिंपली स्ट्रक्चरलिज्म में हमने पढ़ा था कि लैंग्वेज का स्ट्रक्चर होता है, हर चीज़ का स्ट्रक्चर होता है। जैसे हर चीज़ का स्ट्रक्चर होता है, इसी तरह वर्ड्स का भी स्ट्रक्चर होता है, सेंटेंस का, लैंग्वेज का स्ट्रक्चर होता है। Laryngeal theory में हम किस चीज़ को स्टडी करते हैं? हम स्टडी करते हैं हाउ, एक वर्ड है हाउ, ठीक है। तो इसके बाद हम प्रेडिक्शन ऑफ वर्ड्स को स्टडी करते हैं laryngeal theory. अगर हमारे दिमाग में एक वर्ड आया है हाउ, तो हम उससे नेक्स्ट जो वर्ड है उसको पहले ही प्रेडिक्ट कर लेंगे कि हाउ के बाद क्या होगा, या तो हाउ के बाद इज़ लगेगा या हाउ के बाद आर लगेगा। जैसे how are, और हमें पता है how are अगर लिखा हुआ है या कोई बोल रहा है तो उसके बाद हम प्रेडिक्ट करेंगे उसके नेक्स्ट वर्ड को, उससे जो नेक्स्ट प्रीसीडिंग वर्ड है उसको प्रिडिक्ट करेंगे कि how are के बाद ऑब्वियसली you होगा, ठीक है। How are के बाद ऑब्वियसली they भी हो सकता है, यू भी हो सकता है, बट ज़्यादातर जो चांसेस होते हैं वो यू के होते हैं, how are you, या हाउ के बाद इज़ की प्रिडिक्शन हो सकती है, ठीक है। तो स्ट्रक्चरलिज्म में जैसे हमने इस चीज़ को स्टडी किया था कि हम अगर कैन पढ़ रहे हैं, कोई वर्ड है कैन, तो उसके बाद हमारे दिमाग में आ, कौन सा वर्ड आ जाता है, हम किस वर्ड को प्रिडिक्ट करते हैं, कैन डल, कैन डी, ठीक है। मैट है तो मैटर। जो आप वर्ड अभी बोल रहे हो या सुन रहे हो उसके बाद उसका नेक्स्ट वर्ड को प्रिडिक्ट कर लेना, नेक्स्ट वर्ड को अज्यूम कर लेना, वो आ जाता है laryngeal theory में। Means assumptions made about phonological system. जो हमारा फोनोलॉजिकल सिस्टम है उसके थ्रू जो हमारे माइंड में एजम्पशन बन रही होती है अबाउट एनी वर्ड और अबाउट एनी साउंड, वो laryngeal theory होती है। अब हम स्टडी करेंगे सेकंड कॉन्सेप्ट को, arbitrariness. Arbitrariness क्या होता है? ये वर्ड निकला है आर्बिट्ररी से, आर्बिट्ररी।
री से, जिसका मतलब होता है अपनी मर्ज़ी से, जिसकी कोई एक मुनासिब, एक कोई एग्जैक्ट स्पेसिफिक पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं होती, पर्टिकुलर फॉर्म नहीं होती, वो चीज़ जो आर्बिट्ररी है, अपनी मर्ज़ी से डायरेक्शन सेलेक्ट कर रही है, अपनी मर्ज़ी से बोली जा रही है, लिखी जा रही है, ठीक है, जिसके पीछे कोई लॉजिक नहीं होता, विच हैज़ नो लॉजिक, जो इलॉजिकल होता है, ठीक है, उसको कहते हैं आर्बिट्ररी। तो ऐसा फिनोमेना जिसमें कोई लॉजिक नहीं होता या जो अपनी मर्ज़ी से हो रहा होता है उसको कहते हैं arbitrariness. For example if I am saying, अगर हम arbitrariness को स्टडी करें तो हम लैंग्वेज के सिस्टम से, लैंग्वेज की आ, उसकी नीयत से स्टडी करें, लैंग्वेज के लिहाज से arbitrariness को स्टडी करें। आर्बिट्ररी यानी अपनी मर्ज़ी लैंग्वेज के अंदर, हम जिस भी चीज़ को इस वक्त स्टडी करें वो लैंग्वेज के एतबार से स्टडी करें। If I am saying that there is a mountain in front of me, मेरे सामने एक माउंटेन है, तो मैंने उस माउंटेन को माउंटेन क्यों कहा? या मैं अगर कह रही हूँ कि मेरे सामने पेन पड़ा हुआ है, तो मैंने उस पेन को पेन ही क्यों कहा? मैं उस पेन को नीडल क्यों नहीं कहा? मैंने उस पेन को ब्रश क्यों नहीं कहा? मैंने उस पेन को स्पून क्यों नहीं कहा? मैंने उस पेन को पेन क्यों कहा है? मैंने उस माउंटेन को माउंटेन क्यों कहा है? मैंने उस माउंटेन को कार क्यों नहीं कहा? डोर क्यों नहीं कहा? कर्टन क्यों नहीं कहा? ट्री क्यों नहीं कहा? तो क्या माउंटेन लफ्ज़ में कोई पौधे लगे हुए हैं या माउंटेन लफ्ज़ में आ, कपड़े पड़े हुए हैं? क्यों मैंने माउंटेन को माउंटेन क्यों कहा है? किस क्या वजह है कि मैंने माउंटेन को माउंटेन कह दिया, पेन को पेन कह दिया? कोई खसूसियत है? इंग्लिश में जो वर्ड्स निकलते हैं या इंग्लिश में जो वर्ड्स नाम दिए जाते हैं, नेमिंग होती है चीज़ों की, वो आर्बिट्ररी होती है, उसके पीछे कोई लॉजिक नहीं होता। पहले दिन से लेकर जब से इंग्लिश स्टार्ट हुई, हिस्टोरिकली अगर देखा जाए, जब से इवॉल्व हुई इंग्लिश वर्ड्स निकलने शुरू हुए, तब से लेकर आज तक अगर किसी चीज़ का कोई नाम बनता है या पड़ता है या किसी कोई चीज़ का नाम आ, कहलाया जाता है तो उसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक नहीं होता। ज़रूरी नहीं है कि कोई लॉजिक है, उस लॉजिक की बुनियाद पे उसको नाम दिया गया। हमने अगर माउंटेन को माउंटेन कहा है तो विदाउट एनी लॉजिक कहा है। Reality exist before language, it's a very common phrase in structuralism कि रियलिटी जो है वो लैंग्वेज से पहले एग्जिस्ट की गई थी, यानी reality pre exist language, reality language से पहले प्री एग्जिस्ट हुई थी।
अब सबसे पहले जो रियलिटी है ना, कोई रियल चीज़ है, वो पहले आई है, बाद में उस चीज़ को नाम दिया गया है, बाद में उस चीज़ को कोई आ, किसी अल्फाज से पुकारा गया है। तो लैंग्वेज बाद में आई, रियलिटी पहले आई। जैसे कि माउंटेन पहले बने, बाद में उन माउंटेन को नाम दिया गया। तो सबसे पहले इस दुनिया में माउंटेन आया, ना कि लैंग्वेज आई। ठीक है, हमें कोई बड़ी मिट्टी का ढेर मिलता है तो हम उसको क्या कह देते हैं, ये माउंटेन है। छोटा ढेर है तो हिल कह देते हैं। बड़ा, बहुत बड़ा हिल्स को कंबाइन करके बहुत बड़ा मिट्टी का ढेर है तो हम उसको माउंटेन कह देते हैं या माउंट कह देते हैं। तो पहले रियलिटी आती है, पहले चीज़ आती है, उसके बाद लैंग्वेज आती है। तो ये arbitrariness का एक एक कॉन्सेप्ट समझ लें। अब उस माउंटेन, यानी हमने बहुत बड़ा मिट्टी का कोई ढेर है, हमने उसको माउंटेन कह दिया, उसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, कोई फैक्ट नहीं है कि इस फैक्ट की वजह से या इस पर्टिकुलर लॉजिक की वजह से हमने इसको माउंटेन कहा है। We called any particular object और एनी पर्टिकुलर थिंग समथिंग, किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को हम कुछ भी कह सकते हैं। And we give a name to that particular thing according to our own choice. हम उस पर्टिकुलर थिंग को अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कुछ भी कह देते हैं, तो वो कुछ भी कहना उसका नाम पड़ जाता है। ठीक है, अब दूध की एक बॉटल है, उसमें हमने कोल्ड ड्रिंक को ऐड किया तो हमने उसको सोडा कह दिया। लेमन को में हमने शुगर एंड सॉल्ट इसको ऐड किया तो हमने उसको लेमनेड कह दिया। तो कोई भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है या पर्टिकुलर थिंग है, हम उसको कुछ भी कह दें तो वो उसका उस नाम बन जाता है, उसका नाम उस चीज़ के साथ मुंसलिक हो जाता है, जुड़ जाता है। तो ये होती है arbitrariness कि किसी भी चीज़ के नाम के पीछे उसका कोई लॉजिक या फैक्ट नहीं होता। मगर कुछ वर्ड होते हैं जो आर्बिट्ररी नहीं होते, ठीक है, यानी कि उनको हम अपनी मर्ज़ी से नाम नहीं दे सकते। जैसे कि हिस ऑफ स्नेक, अब सांप जो है वो स करता है तो उसके साउंड पे हमने उसको हिस कह दिया, इसके पीछे फैक्ट है कि उसके साउंड के साउंड वो जो उसका जिसको हम ओनोमेटोपिक साउंड कहते हैं, अब हमें नहीं पता था कि हमने इस नाम को क्या कहना है, ये जो साउंड करता है इसको हमने क्या नाम देना है, तो हमने उसके साउंड को ही हिस कह दिया। मगर सॉसर जो है, फर्डिनेंड डी सॉसर, वो कहता है there is no essential और natural reason that why a particular signifier should be attached to a particular signified.
इसको कहा जाता है arbitrariness ऑफ साइन, कि ज़रूरी नहीं है या कोई नेचुरल रीज़न हमारे पास नहीं है कि एक पर्टिकुलर सिग्निफायर जो है, जैसे कि ऑफ स्नेक जो है, हिस जो है, वो उसको सिग्निफाइड के साथ अटैच किया जाए। अब जो हिस है वो सिग्निफायर है और स्नेक सिग्निफाइड है, तो ज़रूरी नहीं है, हर दफ़ा ज़रूरी नहीं होता कि आप एक पर्टिकुलर ख़ास सिग्निफायर को उसके सिग्निफाइड के साथ ही अटैच करके उसको नाम दो। ओके, अब इसकी मैं एग्जांपल देती हूँ कि एक लड़की है, उसको उसके फादर प्रिंसेस कहते हैं, उसका निक नेम है प्रिंसेस, या उसका निक नेम है किंग, या उसका निक नेम क्या है, prince. Might be you know any Indian dancer name as Prince और lion and any kind of name may be associated with you as well. आपको भी कोई प्रिंसेस कहता होगा या कहती होगी, आपके पेरेंट्स आपको क्वीन कहते होंगे, प्रिंसेस कहते होंगे। तो आप क्या प्रिंसेस हैं जो आपको प्रिंसेस कहा जा रहा है? जैसे my brother calls me princess, it doesn't mean that I am a princess. तो मेरे सिग्निफायर जो मुझे कहा जा रहा है उस प्रिंसेस का मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। I am not a princess in real, और I am not a queen in real, और I am not a doll और सिंड्रेला और स्नो वाइट इन रियल, बट फिर भी मुझे कहा जा रहा है। तो ज़रूरी नहीं है कि सिग्निफायर का ताल्लुक सिग्निफाइड के साथ लाजमी हो तभी उसको नाम दिया जाता है। जैसे अगर किसी को आ, कोई अपने घर को पैलेस कह रहा है, तो हर इंसान अपने घर को पैलेस समझता है, तो ज़रूरी है कि वो घर उसका पैलेस की तरह दिखे, बहुत बड़ा, बहुत आलीशान, सर्वेंट्स हों, मेड्स हों। नहीं, सिग्निफायर का सिग्निफाइड के साथ अटैच होना ज़रूरी नहीं है। There is nothing like that. If I marry to a prince, it doesn't mean कि जिसके साथ मेरी शादी हो रही है उसको अगर प्रिंस लोग कहते हैं तो वो वाकई में प्रिंस है, उसके साथ शादी करके मैं प्रिंसेस कहलाऊंगी। नो, कभी कभी कुछ नेम्स या कुछ साइंस जो हैं वो आपको बग़ैर आ, वो आर्बिट्ररी, आप अपनी मर्ज़ी से उसको नेम दे देते हैं, उसके पीछे उसका कोई फैक्ट या लॉजिक नहीं होता। आप प्रिंसेस आपको कोई कह रहा है तो इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है कि आपका प्रिंसेस होना ज़रूरी है या उसका प्रिंस होना ज़रूरी है तभी उसको प्रिंस कहा जा सकता है, तभी आपको प्रिंसेस कहा जाता जा सकता है। No, that's called arbitrariness of a sign. तो ये था आज का कॉन्सेप्ट।